हेलो दोस्तों, पूरा देश 19 नवंबर को जिस दिन इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच वर्ल्ड कप फाइनल मैच देख रहा था, उसी के बीच पहले सोशल मीडिया पर कुछ इन्फ्लुएंशियल इंडिविजुअल्स और पॉलिटिशियंस ने इंडिया को मुबारकबाद दी। वो मुबारकबाद इंडिया को 4 ट्रिलियन इकोनॉमी का मार्क टच करने के लिए दी गई थी। क्या ये बात सच है? क्या सच में इंडिया 4 ट्रिलियन इकोनॉमी बन चुका है? और इंडिया को वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने में क्या करना चाहिए? जैसे आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं कि महाराष्ट्र के deputy chief minister Devendra Fadnavis ji ने ट्वीट करके कहा, This is what dynamic visionary leadership looks like. That's what our new India progressing beautifully looks like. Congratulations to my fellow Indians as our nation crosses the 4 trillion GDP milestone. More power to you, more respect to you, Honorable Prime Minister. और नीचे उन्होंने आईएमएफ के द्वारा डिस्प्ले किया गया एक डैशबोर्ड लगाया है। इसके कुछ देर बाद बहुत सारी न्यूज एजेंसीज ने भी इस स्टोरी को कवर किया और उन्होंने कहा कि India crosses the GDP of 4 trillion mark. अब सवाल आता है कि सोशल मीडिया का यूज करके ये स्प्रेड हुआ जिसमें आईएमएफ का स्क्रीन ग्रैब या फिर स्क्रीनशॉट कैप्चर कर दिया गया हो और शेयर किया हो, जैसे कि इस ट्वीट में आप देख सकते हैं। अब हम देखते हैं कि रोल ऑफ सोशल मीडिया क्या रहा, जैसे कि यूनिफाइड स्क्रीन ग्रैब्स जो कि GDP feeds based on IMF data circulate हुई, जैसे कि हमने प्रीवियस ट्वीट में भी देखा गया। अब हम ये देखते हैं कि क्या ये सच में सच है। जैसे कि आज 20 नवंबर है और मैं आईएमएफ की वेबसाइट के डैशबोर्ड पे आपको लेकर आया हूं, जहां पर क्लियरली दिख रहा है कि इंडिया की GDP at current price is 3.73 trillion at 2023 in today's time. इससे ये पता चलता है कि जीडीपी कैलकुलेशन जो लाइव करना है वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स होता है। अब फाइनेंस मिनिस्ट्री ने इस पर अपनी चुप्पी बरती है। Despite the widespread celebration, the finance ministry and the National Statistical Office have not commented on the social media post about India's GDP crossing 4 trillion. यानी कि उन्होंने ना एक्सेप्ट किया है ना कि रिजेक्ट किया है। अब हम देखते हैं कि इस तरीके की जीडीपी की लाइव ट्रैकिंग कितनी कॉम्प्लेक्स होती है। जैसे कि मल्टीपल सेक्टर्स होते हैं, मल्टीपल सेक्शंस होते हैं, जिन्हें लाइव ट्रैक करना और उनका डेटा उन सब सर्वर्स में फिट करना बहुत ही मुश्किल होता है। इससे लाइव ट्रैकिंग ऑफ जीडीपी एक बहुत कॉम्प्लेक्स टास्क माना जाता है।
इंडिया की जीडीपी ग्रोथ 2023-2024 में रिकॉर्ड की गई 7.8%, जो कि हाईएस्ट है for four quarter, driven by double digit expansion in service sector. आप यहां पर देख सकते हैं इंडिया की जीडीपी ग्रोथ 7.8% है, जहां पर China is growing by 6.3%, Indonesia by 5.17%। इसी तरीके से अब ब्राइट स्पॉट जहां पर आईएमएफ प्रेडिक्ट करता है इंडिया की जीडीपी फॉर 2023 is 6.1। यहीं पर हम देखते हैं कि कंपैरिजन विथ ग्लोबल ग्रोथ क्या होता है। इंडिया जहां पर 7.8% से ग्रो कर रहा है, वहीं पर चाइना 6.3% से अपनी जीडीपी को ग्रो कर रहा है, यानी कि इंडिया चाइना की ग्रोथ रेट से आगे बढ़ चुका है। PhD chamber of commerce forecast कहता है कि इंडिया को 4 ट्रिलियन इकोनॉमी बनने के लिए 2024-2025 तक वेट करना होगा और पर कैपिटा जीडीपी और पर कैपिटा जीडीपी डॉलर 2800 बन सकता है। यहीं पर S&P global report on India's economy कहता है India could become 6.7 trillion economy by 2031, जहां पर अगर वो अपना ग्रोथ रेट 6.7% मेंटेन करता है फॉर नेक्स्ट 7 इयर्स, तब जाकर ये अचीव कर पाएगा। ऐसे कौन से फैक्टर्स है जो इंडिया की ग्रोथ स्टोरी को कंट्रीब्यूट करते हैं? सबसे पहला है डेमोग्राफिक डिविडेंड। डेमोग्राफिक डिविडेंड एक बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है इंडियन इकोनॉमी के ग्रोथ का। दूसरा है growth of middle class and तीसरा है इंडिया की डिजिटल होती हुई इकोनॉमी। और इंडिया वहीं पर डेमोग्राफिक डिविडेंड की अगर बात की जाए तो इंडिया में 40% पॉपुलेशन 25 साल से नीचे के आयु में रहती है। इंडिया की डेमोग्राफी को और अच्छे से समझना है तो 142 करोड़ लोगों में से 68% लोग ऐसे हैं जो कि वर्किंग पॉपुलेशन के तहत आते हैं। वर्किंग पॉपुलेशन का मतलब होता है एज 15 से लेकर 64 की एज तक जो भी इंडिविजुअल्स होते हैं वो वर्किंग पॉपुलेशन के अंदर काउंट किए जाते हैं। अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि मिडिल क्लास का एक्सपांशन इंडियन इकोनॉमी। अब हम देखते हैं कि इंडिया का मिडिल क्लास कैसे एक्सपांड कर रहा है। इंडिया का मिडिल क्लास आज 2023 में 50 मिलियन है और उसे बढ़ते हुए 2050 तक वो 500 मिलियन तक पहुंचने वाला है। यहां पर आप देख सकते हैं कि पूरी तरीके से urban, metro towns, niche cities में किस तरीके से मिडिल क्लास ग्रो कर रहा है।
जहां पर डिजिटल इकोनॉमी की बात होती है तो इंडियाज डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन, जो कि e commerce, fintech industry, edtech industry, health care और एग्रीकल्चर के इंडस्ट्री में भी टेक्नोलॉजी और डिजिटल ग्रोथ का यूज हो रहा है। अगर हम नंबर्स की बात करें तो number of smartphone devices in India in 2018 is 2.5 times, जो कि 850 मिलियन हो चुकी है। जहां पर डिजिटल ट्रांजैक्शन 2015 में थी वो 10x बढ़कर 30% तक बढ़ चुकी है। मोबाइल डाटा कंजम्पशन जो कि पर मंथ 2015 में XYZ होगा, उससे बढ़कर 60 गुना बढ़ चुकी है। ये डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन की इंडिया की कहानी है। अगर इंडियन इकोनॉमी की बात करें तो इंडियन इकोनॉमी सस्टेनेबिलिटी के ऊपर भी बहुत ज्यादा जोर दे रहा है। इन्वेस्टमेंट जहां पर रिन्यूएबल एनर्जी के अंदर, ग्रीन इंफ्रास्ट्रक्चर्स के अंदर और न्यू ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज में एक्सप्लोर कर रहा है। इसी तरीके से इंडिया 3 ट्रिलियन डॉलर्स 2018 से लेके 2030 का इन्वेस्टमेंट पोटेंशियल रखता है, जिसके अंदर transport, infrastructure, green building, renewable energy, agriculture, urban water, waste and electric vehicles जैसे की सेक्टर्स है। और रिसेंट टाइम में जो पेरिस क्लाइमेट डील है, इंडिया के इकोनॉमी के चैलेंजेस के बारे में हम जानेंगे। सबसे इंपॉर्टेंट चैलेंज आता है जॉब क्रिएशन, जहां पर इंडिया में 68% पॉपुलेशन वर्किंग पॉपुलेशन के अंडर काउंट होती हो, वहां पर अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ता हुआ नजर आता है। वहीं पर high degree of non performing asset, जिन्हें हम एनपीए भी कहते हैं, वो भी बढ़ते हुए नजर आते हैं। लेकिन रिसेंट इकोनॉमिक सर्वे में एनपीए को घटता हुआ दर्शाया है, जो कि एक इंडियन इकोनॉमी के लिए पॉजिटिव साइन है। मेंटेनिंग फिस्कल डेफिसिट भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है, जहां पर स्टेट को वेलफेयर फंड और दूसरी एक्टिविटीज में लोगों का भला और सोशल कार्यों के लिए पैसा लगता है, उसी में फिस्कल डेफिसिट बढ़ता है और उन्हीं को मेंटेन करना इंडियन इकोनॉमी के लिए एक बहुत बड़ा चैलेंज है। उसी तरीके से अगर देखा जाए तो वोलेटिलिटी ऑफ रूपी भी इंडिया के लिए एक चैलेंज है, जैसे कि रूपी और डॉलर का कांस्टेंट फ्लक्चुएशन और रूपी और डॉलर में बढ़ती हुई तफावत, ये इंडियन इकोनॉमी के लिए एक नई चैलेंज है। India crude oil dependent country है, जो कि क्रूड ऑयल के इंपोर्ट्स पर बहुत ज़्यादा डिपेंड होती है। उसी डायरेक्शन को कर्ब करने के लिए इंडिया बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर रहा है ग्रीन इकोनॉमी में, जो कि हमने पहले ही स्लाइड में देखा था कि कैसे Indian economy sustainable economic models की तरफ आगे बढ़ रहा है। इंडिया का सबसे बड़ा चैलेंज आता है मिडिल इनकम ट्रैप। इसको आसान भाषा में समझना हो तो ऐसा समझ लीजिए कि जहां पर प्राइजेस और कॉस्ट बढ़ रही है और उसी समय कंपटीशन घट रहा है, कॉम्पिटिटिवनेस घट रहा है, तब जाके इंडिया इस मिडिल इनकम ट्रैप कंट्रीज के हिस्से में आती है।
इंडिया का नेक्स्ट चैलेंज आने वाला है to maintain high GDP growth. India को अगर 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनना है तो इंडिया को 7 टू 9% एनुअल ग्रोथ को मेंटेन करना होगा। रुपी और डॉलर का करंटम हमने पहले ही समझ लिया है, जहां पर रुपी और डॉलर का अंतर बढ़ता दिख रहा है। इंडियन इकोनॉमी का एक और चैलेंज ये भी है कि उसे जियोपॉलिटिकल चैलेंजेस को बहुत स्मार्टली डील करना होगा। जैसे यूक्रेन रशिया कॉन्फ्लिक्ट हुआ, उसी तरीके से हमास एंड इसराइल के बीच में जो कॉन्फ्लिक्ट हुआ, चाइना एंड यूएस की कॉन्फ्लिक्ट, इस सारी जियोपॉलिटिकल चर्न्स में इंडियन इकोनॉमी इंपैक्ट ना करे और इंडिया का नेशनल इंटरेस्ट हमेशा अपहोल्ड होता रहे, यही इंडिया के लिए जियोपॉलिटिकल चैलेंज है। एक और सेक्टर जहां पर इंडियन इकोनॉमी को और अच्छे से काम करना होगा वो है एग्रीकल्चर, जहां पर एग्रीकल्चर की प्रोडक्टिविटी हमें बढ़ानी होगी, वहां पर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर एग्रीकल्चर के साथ लिंक करना होगा और इनकी इकोनॉमी इस तरीके से फ्लरिश करनी होगी कि ये दोनों सेक्टर एक दूसरे को कॉम्प्लीमेंट करें। जहां पर क्लस्टर बेस्ड अप्रोच की बात करते हैं, यानी कि यहां पर कुछ उग रहा है, बैम्बू उग रहा है, चावल उग रहा है, उसी तरीके से इन सब की इंडस्ट्रीज आजू बाजू में हो ताकि ये एक क्लस्टर बना रहे और इनकी इकोनॉमी फ्लरिश हो, ताकि ये मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स भी फ्लरिश होते रहे और ये एग्रीकल्चर प्रोडक्टिविटी भी बढ़ाते रहे। इस तरीके से हम एग्रीकल्चर सेक्टर की प्रोडक्टिविटी पर ध्यान दे सकते हैं। उसी तरीके से इंडियन इकोनॉमी का नेक्स्ट चैलेंज है लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन, जहां पर इंडिया का अनएम्प्लॉयमेंट रेट बढ़ता जा रहा है और उसी के साथ साथ मेल एंड फीमेल की लेबर पार्टिसिपेशन में अंतर आता है। उन्हीं सबको कर, कर, करते हुए इंडियन इकोनॉमी आगे बढ़ सकती है। अब हम ये देखेंगे कि इंडिया की स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए for the future growth. India को हमेशा मिडिल क्लास को ग्रो करने की बात करनी चाहिए, इंक्रीज होना चाहिए लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन, जहां पर एक्सेलरेटिंग इंफ्रास्ट्रक्चर और डेवलपमेंट की बात होनी चाहिए, सस्टेनेबिलिटी की बात होनी चाहिए। इंडिया को अगर आत्मनिर्भर भारत बनना है तो इंडिया को उसे 5 पिलर पे फोकस करना चाहिए। पहला पिलर है इकोनॉमी, दूसरा है इंफ्रास्ट्रक्चर, तीसरा है सिस्टम, चौथा है डेमोग्राफी एंड पांचवा और सबसे इंपॉर्टेंट है डिमांड। इकोनॉमी के अंदर क्वांटम जंप्स लेनी चाहिए, जहां पर जीडीपी को अलग अलग डायरेक्शन से ग्रोथ मिले, जहां पर स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स की बात हो, जहां पर अलग अलग सेक्टर्स को टारगेट किया जा रहा हो और जहां पर सस्टेनेबिलिटी को टारगेट किया जा रहा हो। उस तरीके से हम इंडियन इकोनॉमी के पिलर को ग्रो कर सकते हैं। इंफ्रास्ट्रक्चर में मॉडर्न इंफ्रास्ट्रक्चर, मॉडर्न इंडिया और सस्टेनेबिलिटी इन इन्वेस्टमेंट मॉडल्स, ये हम डिराइव कर सकते हैं। सिस्टम्स के अंदर टेक्नोलॉजी ड्रिवन सिस्टम्स जो कि करप्शन, इफिशिएंसी को बढ़ाए, करप्शन को कम करे और उसकी आउटकम्स को मेजर करे।
जहां पर डेमोग्राफी में वाइब्रेंट डेमोग्राफी को यूटिलाइज करे, उसे स्किलिंग, उसे स्किल्स सिखाई जाए, उसे एजुकेट किया जाए, उसे हमेशा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को ओपन किया जाए। डिमांड ड्रिवन इकोनॉमी हमेशा सस्टेनेबल रहती है। जिस तरीके से इंडियन इकोनॉमी है, इंडियन पॉपुलेशन का स्ट्रक्चर है, उसे डिमांड ड्रिवन इकोनॉमी ही 5 ट्रिलियन इकोनॉमी बनाने की काबिलियत रखता है। Thank you very much. I hope आप सबको ये वीडियो इंफॉर्मेटिव लगा होगा। जुड़े रहिए GyanKosh के साथ। Thank you very much.